शामली की थानाभवन शुगर मिल में सीजन के अंतिम दिनों में व्यवस्था चरमराती हुई दिखाई दी। आपको बता दें कि शुगर मिल गुरुवार तक शुरू रखी जाएगी, लेकिन तब तक अधिकारियों ने थानाभवन के अलावा शामली शुगर मिल के गन्ने को भी अनुमति दे दी है। इससे हालात ये भी बन गए हैं कि मिल में गन्ना बोगियों, ट्रॉलियों की लंबी लाइनें लग गई हैं, जिससे व्यवस्था भी खराब हो गई। अब किसान दो दो दिन से शुगर मिल की लाइन में लगकर परेशानियों का सामना कर रहे हैं, लेकिन उनकी समस्या का कोई समाधान नहीं हो पा रहा है। आपको बता दें कि शामली में गन्ना ट्रॉलियों की भरमार लगातार दिखाई देती जा रही है, लेकिन इसकी खरीदारी नहीं हो पा रही है। ऐसे में किसानों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के शामली से हम आपको खबर बता रहे हैं, जहां किसानों की ट्रॉलियां गन्ना लाद के खड़ी पड़ी हुई हैं, लेकिन इस पर अभी तक कार्रवाई नहीं हो रही है। किसानों की चिंता हालांकि जरूर बढ़ गई है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं शामली से, जहां पर ट्रक में किस तरह गन्ना लदा हुआ है, लेकिन कार्रवाई के नाम पर अभी तक कुछ भी नहीं हुई है। देखा जाए तो व्यवस्था पूरी तरह से चौपट हो चुकी है। शुगर मिल तक गन्ने नहीं पहुंच पा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ ये गन्ने ट्रकों में लदे हुए हैं। इससे किसानों को काफी परेशानियां भी उठानी पड़ रही हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह ट्रॉलियों पर गन्ना लदा हुआ है और लगातार अधिक गन्ना लदा होने की वजह से जाम की स्थिति भी बन गई है।